हेलो दोस्तों, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल सभी को। जीएस सिनिकोट में आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता है। आज हम बात करेंगे NIOS Deled को लेकर बड़ी update क्या है। जैसे कि आपको बता दें, क्या NCTE गैजेट प्रकाशन में विचार कर रहा है? NIOS Deled के विद्यार्थियों सरकार से मांग है कि NIOS Deled को वैलिड कराया जाए। लेकिन इसी तरह पर आप देखें कि NIOS Deled विद्यार्थियों के साथ किस तरह उनके साथ धोखा किया जा रहा है। पहले सरकार कर चुकी है, उसके बाद NCTE की है, उसके बाद आप देखेंगे कि अब कुछ ऐसे लोग हैं जो कि बहुत ज़्यादा कलेक्ट कर रहे हैं, अमाउंट फंड कलेक्ट करके उन भी विद्यार्थियों के साथ धोखा कर रहे हैं। कहीं ना कहीं हर तरह से विद्यार्थियों से पैसा कमाया जा रहा है। जैसे विद्यार्थियों के पास मशीन हो कि भाई आप चंदा मांगिए बस हम के जिता देंगे, वादे बहुत किए जाते हैं लेकिन अभी तक कोई काम नहीं किया है। अभी तक किसी प्रकार का पॉजिटिव रिजल्ट देखने को नहीं मिला है। हाँ, कल एक न्यूज़ निकल के आ रही है कि विद्यार्थी उड़ीसा के कुछ विद्यार्थी जो आ, शिक्षा मंत्री से मुलाकात करते हैं, पहले भी उन्होंने मुलाकात किया था जब वो चुनाव के दौरान वहाँ पर गए थे, तो उन्होंने आश्वासन दिलाया था कि भाई हम इस पर विचार विचार कर रहे हैं, जल्द ही इस पर कुछ आपको देखने को मिलेगा। लेकिन अभी तक कल जैसे कल एक न्यूज़ बहुत तेज़ी से निकली कि हाँ गजट NCTE बहुत जल्दी प्रकाशित कर देगा, कब कर देगा, मतलब कि अभी तक ऑफिशियली तौर पर उन्होंने अनाउंसमेंट नहीं किया है। अब आप चलिए हम आपको ले चलते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पे NCTE के, देखेंगे तो कुछ नोटिस इसमें निकल के आई है। एक लास्ट नोटिस है उन्नीस अप्रैल का, लेकिन उन्नीस अप्रैल में उसने गजट प्रकाशन को लेकर कोई चीज़ें स्पष्ट नहीं की हैं। उसमें कुछ चीज़ें हैं जो वॉक इन इंटरव्यू के दौरान किए जानी है, लेकिन गजट को लेकर अभी NIOS Deled की गजट को लेकर बात उसमें नहीं कही गई है। लेकिन जिस तरह अगर सरकार पर विद्यार्थी दबाव, देखिए मान्य है कि आपकी वैलिड डिग्री तभी मान्य होगी, आपको हाई सुप्रीम कोर्ट से राहत नहीं मिलेगी। आपको अगर राहत मिलेगी तो अगर गजट प्रकाशन हो जाएगा तब अपने आप डिग्री वैलिड हो जाएगी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में जितनी भी एसएलपी जाएगी उसमें यही मुद्दा बनेगा कि गजट प्रकाशन क्यों नहीं किया। NCTE उसमें कोई जवाब नहीं दे रही, जबकि NIOS देखेंगे अभी कुछ दिन पहले एक अपना स्पष्ट जवाब दिया कि पूरे देश में NIOS Deled की डिग्री वैलिड है, लेकिन कहीं ना कहीं NCTE ने गजट का प्रकाशन नहीं किया है। तो अब गजट प्रकाशन अगर हो जाए तो अपने आप डिग्री वैलिड हो जाएगी। अब गजट का प्रकाशन करने के लिए सरकार पर दबाव नहीं बन पा रहा है, क्योंकि सरकार पर दबाव क्यों बने कि ये चौदह लाख विद्यार्थी आपस में ही एकता नहीं है। उत्तराखंड के विद्यार्थी अलग केस लड़ रहे हैं, बिहार के आप देखेंगे अलग है, उड़ीसा के अलग है, पश्चिम बंगाल के, इनके आपस में ही खुद लड़ रहे हैं और ये सब पैसे कमाने का तरीका बना रखे हैं। वो कहेंगे हमको फंड दीजिए हम जिता देंगे, वो कहेंगे हमको फंड दीजिए हम जिता देंगे, और वो कहेंगे फंड दीजिए, मतलब अलग अलग फंड लेके कलेक्ट कर रहे हैं, कम इसमें पैसे की कमाई हो रही, लेकिन अभी तक किसी तरह पॉजिटिव रिजल्ट देखने को नहीं मिला है। अगर एकता के साथ अगर ये आगे बढ़े तो शायद इनको जीत मिल सकती है। खबर यही है। वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें। शिक्षक भर्ती की पल पल की update के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नए वीडियो के साथ। जय हिंद साथी, नमस्कार, सभी दिन शुभ हो। I hope हम लोग उम्मीद करते हैं कि बिना इस मान्य हो।